यह कहानी उन्नीस सौ चौरासी की है। आज से 36 साल पहले उन्नीस सौ चौरासी में शिकागो में एक प्रयोग किया गया, जिसके बारे में जब आपको पता लगेगा तो आपका जीवन बदल जाएगा। आज का ये वीडियो आपका जीवन बदल देने की ताकत रखता है, तो इस वीडियो को गौर से देखिएगा, अंत तक देखिएगा। यह कहानी है रिचर्ड डेनिस की, उनके 23 टर्टल्स की, आपकी और मेरी। तो देखिए, रिचर्ड डेनिस एक कमोडिटी ट्रेडर थे शिकागो में, जिन्होंने बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम आयु में ट्रेडिंग से असाधारण सफलता हासिल की थी। उन्होंने देखिए कुल 400 डॉलर से अपनी ट्रेडिंग की शुरुआत की और देखते ही देखते कुछ ही सालों में वो 400 डॉलर मिलियंस ऑफ डॉलर्स में तब्दील हो गए। वो बहुत ज्यादा धनी और बहुत सफल हो गए और उनके एक पार्टनर थे विलियम एकहार्ट। अब एक दिन देखिए रिचर्ड डेनिस और विलियम एकहार्ट में एक बहस छिड़ गई। रिचर्ड डेनिस का यह कहना था कि ट्रेडिंग किसी को भी सिखाई जा सकती है, आप जिसे चाहें ट्रेडिंग सिखा सकते हैं और वो भी एक अच्छा ट्रेडर बन सकता है। विलियम एकहार्ट जो कि रिचर्ड डेनिस के पार्टनर थे, गणितज्ञ थे, मैथमेटिशियन थे और साथ ही खुद भी एक कद्दावर ट्रेडर थे, उनका यह मानना था कि ट्रेडिंग जो है वो सिखाई नहीं जा सकती, आपके अंदर ट्रेडिंग होनी चाहिए जन्मजात। यानी कि देखिए, ट्रेडिंग एक तरह का नेचुरल टैलेंट है जो कि कुछ लोगों में होता है और कुछ लोगों में नहीं। जैसे कुछ लोग बहुत अच्छा गा पाते हैं और कुछ लोग चाह करके भी उतना सुरीला नहीं गा पाते। तो देखिए, इस बहस का हल खोजने के लिए विलियम एकहार्ट और रिचर्ड डेनिस ने एक बड़ा नायाब तरीका खोजा। उन्होंने तय किया कि एक प्रयोग करते हैं और इस प्रयोग को करने के लिए यह विज्ञापन उन्होंने कई सारी पत्रिकाओं में और कई सारे अखबारों में दे डाला। बहुत से लोग विज्ञापन को पढ़ करके उनके पास आए, लेकिन उसमें से उन्होंने चुने 23 ऐसे लोग जो कि शेयर बाजार में लगभग नए थे। इन लोगों को अपने हिसाब से रिचर्ड डेनिस के नियमों के हिसाब से ट्रेड करना था। तो देखिए, साबित यह करना था कि कोई भी व्यक्ति चाहे बाजार में कितना ही नया हो, अगर वो नियमों का सही पालन करता है, रूल बेस्ड ट्रेडिंग करता है और अपने इमोशंस को काबू में रखता है, तो वो असाधारण सफलता हासिल कर सकता है, लगातार सफल हो सकता है। इस बात को प्रमाणित करने के लिए इन 23 लोगों को रिचर्ड डेनिस ने नियम बना करके दिए।
पंद्रह दिन का इनका प्रशिक्षण हुआ, दो सप्ताह तक ये प्रशिक्षण चला, जिसमें रिचर्ड डेनिस ने अपने ट्रेडिंग के नियम इनको बताए। तो देखिए, चौदह दिन की ट्रेनिंग हासिल करने के बाद, तमाम रूल समझ लेने के बाद, इन ट्रेडर्स को जिनको रिचर्ड डेनिस ने नाम दिया टर्टल्स का। अब देखिए टर्टल्स क्या हैं? एक यात्रा पर गए थे रिचर्ड डेनिस सिंगापुर और वहाँ उन्होंने देखा कि बहुत सारे टर्टल्स यानी कि कछुए उन्हें दिखाई दिए और उन्होंने अपने मित्र विलियम एखार्ट को कहा कि मैं इसी तरह से ट्रेडर्स पैदा करूँगा जिस तरह से तुम्हें यहाँ टर्टल्स नजर आ रहे हैं। और इसी नाते उन्होंने इन तमाम ट्रेडर्स को टर्टल्स की संज्ञा दी। तो देखिए, ये जो टर्टल्स थे यानी कि 23 ट्रेडर्स जिनको उन्होंने चुना, इन सबको अलग-अलग खाते दिए गए। सभी लोगों ने ट्रेडिंग शुरू की, नियमों का पालन किया और आपको यह जानकर हैरत होगी कि ये ट्रेडर्स, इनमें से कई सारे ट्रेडर्स करोड़पति हो गए। तो इनमें से देखिए, इन तमाम ट्रेडर्स ने चार सालों के भीतर डेढ़ सौ मिलियन डॉलर का मुनाफा किया। जी हां, आपने सही सुना, डेढ़ सौ मिलियन डॉलर इन टर्टल्स ने अर्जित किए रिचर्ड डेनिस के नियमों का पालन करके और अपने पर अनुशासन रख करके। तो देखिए, इस एक प्रयोग से 80 के दशक में रिचर्ड डेनिस ने यह प्रूव कर दिया कि अगर आप रूल्स को फॉलो करते हैं और अगर आप अनुशासन रखते हैं तो आप कुछ भी हासिल कर सकते हैं ट्रेडिंग में। ट्रेडिंग कोई भी कर सकता है और कोई भी ट्रेडिंग सीख सकता है। इनफैक्ट रिचर्ड डेनिस का कहना है कि ट्रेडिंग सिखाना बहुत ही आसान है और उन्होंने सोचा भी नहीं था कि ट्रेडिंग सिखाना इतना आसान हो सकता है। तो देखिए, ये जो ट्रेडर्स हैं, ये जो टर्टल्स हैं, इन्होंने इतिहास रचा और ऐसा नहीं है कि कुछ ही समय तक ये सफल रहे और बाद में पूरी तरह से अपना पैसा इन्होंने गंवा दिया हो। इनमें से कुछ एक टर्टल्स आज भी खरबों रुपया मैनेज कर रहे हैं, बहुत बड़े पैमाने पर अमेरिका में ट्रेड कर रहे हैं। तो ये जो प्रयोग है Turtle Trading का, ये आँखें खोल देने वाला प्रयोग है, आँखें खोल देने वाला एक्सपेरिमेंट है। तो मुझे पूरा यकीन है कि आप लोग बेताब होंगे जानने के लिए कि रिचर्ड डेनिस के नियमों में आखिर ऐसा क्या था कि इतनी बड़ी सफलता उनके शागिर्दों को, उनके टर्टल्स को हासिल हुई। देखिए, नियम मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले याद रखिए कि ये जो प्रयोग इतना सफल हुआ, इसके पीछे ये नियम नहीं थे। रिचर्ड डेनिस ने खुद कहा कि ऐसे नियम कोई भी बना सकता है। तो फिर देखिए, इन टर्टल्स को इतनी बड़ी सफलता मिली क्यों? देखिए, तीन मुख्य वजह है टर्टल्स की सफलता की। सबसे पहले है उनका अनुशासन। देखिए, पूरे अनुशासन के साथ, डिसिप्लिन के साथ रिचर्ड डेनिस के द्वारा बनाए गए नियमों का पालन इन टर्टल्स ने किया। जैसा उन्होंने कहा बिल्कुल वैसी ट्रेडिंग इन टर्टल्स ने की। यह है सफलता की पहली वजह। दूसरी वजह है कंसिस्टेंसी, यानी कि एक ही तरह के नियमों पर लगातार ट्रेड किया गया, बार-बार नियमों में कोई छेड़खानी नहीं हुई, कंसिस्टेंसी की वजह से सफलता मिली। और तीसरी बड़ी वजह है सिंप्लिसिटी, यानी कि नियम बहुत ही आसान सरल से थे, कोई खास जटिलता नियमों में नहीं थी और इसी वजह से इस तरह की सफलता टर्टल्स को हासिल हुई। तो देखिए नियम थे क्या भला, ये मैं अब आपको बता रहा हूं। तो देखिए वैसे तो नियम काफी डिटेल्ड थे, हर चीज के बारे में नियमों में कहा गया, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट रूल्स थे वो मैं अब आपको बता रहा हूं। देखिए नियमों में यह था कि सबसे पहले तो लिक्विड इंस्ट्रूमेंट्स में ट्रेड करना था, यानी कि जहां लिक्विडिटी नहीं है, जहां पर बहुत ज्यादा खरीद फरोख्त नहीं होती है, उन स्टॉक्स या उन कमोडिटी से दूर रहना है। दूसरी चीज ये कही गई कि पोजीशन जो है वो इस बात पर निर्भर करेगी कि कितनी क्वांटिटी आप बाय करें। तो देखिए क्वांटिटी Stock की वॉलेटिलिटी यानी कि उसके उतार चढ़ाव के मद्देनजर चेंज की गई, इसको पोजीशन साइजिंग कहते हैं। तीसरी चीज है एंट्री के रूल्स। एंट्री के रूल्स तो देखिए बहुत ही सिंपल थे। रिचर्ड डॉन्चियन से प्रेरित होकर के रिचर्ड डेनिस ने नियम बनाए और नियम ये थे कि जैसे ही प्राइस अपने प्रीवियस 20 डे के हाई को पार करे बाय करें, और जैसे ही प्राइस प्रीवियस 10 डेज के लोस को तोड़े तो अपनी पोजीशन से एग्जिट करें। इस तरह के सिंपल नियम एंट्री और एग्जिट के लिए स्थापित किए गए। सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट इन नियमों का था स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस को लेकर के खासी कड़ाई थी। एक ट्रेड पर कभी भी दो फीसदी से ज्यादा पैसे लगाने की इजाजत नहीं थी, यानी कि जो भी आपके पास कुल रकम थी उसका केवल दो ही फीसदी एक ट्रेड पर आप लगा सकते थे, और जैसे ही दो परसेंट से ज्यादा का नुकसान होता था पोजीशन को काटने का आदेश था। तो इस तरह के सख्त नियम स्टॉप लॉस को लेकर के इंप्लीमेंट किए गए। तो देखिए इस तरह के सिंपल नियमों के आधार पर इन तेईस टर्टल्स ने गजब ढाया, और उसकी वजह यह थी कि देखिए लगातार कंसिस्टेंटली आप ट्रेंड को फॉलो कर पाते हैं। मुनाफे बहुत बड़े-बड़े होते हैं क्योंकि जब तक Stock ऊपर जा रहा है तब तक उसको पूरे समय तक होल्ड किया जाता है, इसको ट्रेंड फॉलोइंग कहते हैं। और जब आपको नुकसान हो रहा होता है तो छोटे ही नुकसान के साथ आप तुरंत बाहर आ जाते हैं। इन नियमों को फॉलो करके इन टर्टल्स ने बेतहाशा पैसा कमाया।
तो देखिए, एक बात याद रखिए कि ये बात काफी पुरानी हो गई है और इसी वजह से अब ये नियम शायद उतने कारगर नहीं हैं जितने के 80 के दशक में हुआ करते थे, और उसकी वजह है कंप्यूटर्स का आ जाना। कंप्यूटर्स के आ जाने के बाद ट्रेडिंग काफी बदल गई है, लेकिन साइकोलॉजी यानी कि मानसिकता नहीं बदली है। इसीलिए देखिए, नियम बदल गए हैं, नियमों के स्वरूप बदल गए हैं, लेकिन अनुशासन, कंसिस्टेंसी और सिंप्लिसिटी, ये तीन चीजें नहीं बदली हैं। तो देखिए, रिचर्ड डेनिस से प्रेरित होकर के मैंने स्वयं ये तय किया है कि बिल्कुल उन्हीं की तर्ज पर हम भी क्यों ना ऐसा ही कोई बड़ा प्रयोग करें और देश के उन तमाम लोगों को मेरा आह्वान है जो कि ट्रेडिंग से अपनी आजीविका कमाना चाहते हैं, उन्हीं के लिए ये चैनल मैंने बनाया है। और मेरा प्रयास है कि जिस तरह रिचर्ड डेनिस के टर्टल्स ने बेशुमार दौलत कमाई, हम कम से कम अपनी नौकरी से तो आजादी पा ही सकते हैं। तो आप लोगों को रिचर्ड डेनिस की और उनके टर्टल्स की एक कहानी कैसी लगी? क्या आप भी एक टर्टल बनना चाहते हैं? क्या आप भी एक सेनानी बनना चाहते हैं? तो देखिए, अपनी Naukri Se Azaadi की लड़ाई में आपको भी सेनानी बनना है और उसकी सारी डिटेल्स बहुत जल्द एक अलग वीडियो में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। Naukri Se Azaadi पहला कदम, ये एक ऐसा ही प्रयोग है जैसा प्रयोग आज से तीन दशक पहले रिचर्ड डेनिस ने अमेरिका में किया था। तो देखिए, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा, अपने कमेंट्स में लिखिएगा और इस वीडियो को अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और इंतजार कीजिए Naukri Se Azaadi पहला कदम का। धन्यवाद आप सबका, शुभ रात्रि।